मिशन 24 इंटर 7 में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ सिम्रण जी सिंग गुलिटेन के शुवात करेंगे हैडलाइन के साथ और पर दिखाएंगे आपको देन भर की सभी छोटी बड़ी खवरें फटा फटन दाज में तो आईए हैल्लाइन्स पर में ज़र डालते हैं विकास कंड शेत्र सिंधाली के चंदपाई गाउं में सड़क को ठीक करने को लेकर ग्रामेनों में दिखा जुनून सिख गॉर्मर्स ने चंदाई कठा कर सड़क की खुद की मरमत शेत्र में हो रही सरहना तेलहर में लापरवाही बनी एक महिला की मौत की वज़ है मकान का छज्जा गिरने से महिला की मौत एक महिला बालबाल बची निगोही पुलिस ने टॉप टेन अपराधी को किया ग्रिप्तार अपराधी के पास से 315 बूर्गा तमंचा और कार्तुस वरामत आदा दर्जन से ज़्यादा दर्ज है मुकद में जिलादिकारी ध्रमेंद प्रताप सिंग का तावर तोड निरिक्षण का सिलसिला जारी इवियम और वीवी पैट वियर हाउस का किया निरिक्षण बहतर रख रखाओ के दिये निर्देश और कलान पुलिस ने पांच किलो डोड़ा पोस्ट के साथ एक तसकर को किया ग्रिफतार तसकरी में इस्तेमाल होने वाली बाइक भी की वरामत ये तो थी दिन भर की हैडलाइन्स और आब आपको दिखाएंगे सभी चोटी बड़ी खावरें फटा फट अंदाज वे सहयाँपूर में किसान खेती के साथ साथ अब सड़क मरमती कंड का भी काम कर रहे हैं तश्वीरें विकास कंड शेतर सिधाली के चंदपई गाउं की हैं यहाँ वर्षों पहले बिछाया गया घरंजाज जरजर हो गया था जिसके बाद लोगों को आवा गमन में दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा था इस थानी लोगों का कहना है कि इससा समस्या को लेकर जन प्रतिनिधियों को बताएगा लेकिन किसी ने कोई सुध नहीं ली जिसके बाद सिख फारमर ने चनदा इकटा कर खुद सडक के मरमत करने का क्या इस औरान सिख फारमर ने करीब तेर किलöमेटर लंबे मार्क पर बने वए गड़नों को भरने का काम किया आपको बता दें कि ये मार्ग मुडिया पमार से चंदपई से महासिर और चक जाओ होते हुए पडोसी जिले लखीमपुर के कई गाउं को जोड़ता है सहयहाँपुर में आज किसान यूनियन चड़ूर निगुट ने पीड़ डिकाइस्ट हाउस में धरना प्रदर्शन कर जमकर नारेबाजी की किसान यूनियन यहाँ आवारा पसूं को पकड़ने कटीले तारों पर लगा प्रतिबंद हटाने और धान खरीद में किसानों का उत्पीडन रोकने सहित कई मांगों को लेकर धरना प्रदर्शन किया किसानों का कहना है कि अगर उनकी मांगे पूरी नहीं हुई तो वो आर पार की लड़ाई को तयार है जिले में ड्रेगन फ्रूट की खेती को बढ़ावा देने के लिए प्रसासन लगातार काम गर रहा है आज गांधी पवन सवागार में उध्यान विभाग द्वारा करसब गोष्ठी का आयोजिन किया गया यहां किसानों को ड्रेगन फ्रूट की खेती के बारे में जानकारी दी गई एज औरान जिले के प्रगतिसील युवा के सान अनसुल मिस्टरा ने किसानों को ड्रेगन फ्रूट की खेती के बारे में विस्तार से समझाया जिला उद्ध्यान अधिकारी पुनीत कुमार पाठक और क्रसी विग्यान केंदर नियामतपुर में तैनात क्रसी एक्सपर्ट डॉक्टर हिन पी गुपता और उद्ध्यान विभाक के एक्सपर्ट डॉक्टर महेश कुमार ने किसानों को ड्रेगन फ्रूट की खेती करने क के बारे में जानकारी दी जिलाउध्यान अधिकारी पुनेत कुमार पाठक ने बताया कि किसानों को ड्रेगन फ्रूर्ट की खेती करने के लिए अनुदान दिया जा रहा है इस मौकर पर मुख्य विकास अधिकारी डॉक्टर अप्राजिता सिंग भी मौजूद रही निकोही पुलिस ने टॉप टैन सातिर अपराधी को गृफ्तार किया है पुलिस ने कारवाई करते हुए दुलिये गाउं के फ़हीम को गृफ्तार किया है जिसके पास से 353 बोर का तमंचा और कारतुसवरा मध हुए हैं गृफ्तार किये अभियुक्त के खिलाफ आदा हैं जिलादिकारी ध्रमेंदर प्रताद सिंग ने आज मगही टोला इस्थित काना गौसाला का और चक निर्क्षण कर व्यवस्थाओं को देखा ज़ारान उन्होंने निर्देश्दियें की गौसाला में समस्त व्यवस्थाएं सुनिश्चित की जाएं जिलादिकारी ने कह वोटर्स पार्टी इंटरनेशनल ने आमजन से जुड़ी तमाम समस्याओं को लेकर एक ग्यापन प्रसासन को दिया है ग्यापन सौप्ते वे मांगी गई है कि आमजन से जुड़ी सभी समस्याओं का प्रमुक्ता के आधार पर निस्तारण कराए जाए साथ ही चेतावनी द शेतर के बजहेडा महुआ डांडी गाओं में एक महीला की संधिक्त परिस्थितियों में मत हो गई परिजनों ने पुलिस के धमकाने के बाद महीला की सदमे में आने से मौत होने का आरोप लगाया है बजहेडा महुआ डांडी के रहने वाले ओमकार ने पुलिस शेतर अध कारी जलालाबाद को स्विकाइद देते वे बताया कि गाउं के ही कुछ लोगों के साथ 14 सितंबर को विवाद हो गया था जिसके बाद पुलिस ने उनकी तहरीर के आधार पर NCR दर्ज की थी NCR दर्ज होने के बाद पुलिस लागातार समझोता करने का दबाव बना रही थी महिला के बेटे ओमकार ने पुलिस पर आरोप लगाते हुए बताया कि पुलिस ने घर जाकर धंखाया जिसके बाद उनकी मां सदावती सदमे में आ गई और उनकी मौत हो गई भारतिय किसान यूनियन भानुगुट की आज एक पंचायत दिलहर में संपन हुई यहां किसानों की समस्याओं पर चर्चा की गई पंचायत के बाद किसानों की समस्याओं से संबंधे देख ग्यापन उपजिला अधिकारी को सौपा गया ग्यापन सौप्तों में मांग की गई कि बारिस से बरवाद हुई किसानों की फसलों का सर्वे करा कर मुआवजा दिलाय जाए साथ ही सड़कों और खेतों में घूम रहे निरासरित गौवन्सों को पकड़वा कर गौवसालाओं में पहुंच आई जाने की मांग भी की जिला अधिकारी धरमेंदर प्रताब सिंग ने आज राजनेतिक दलों के प्रतिनिधियों के साथ वीवी पैट वेयर हाउस का त्रैमासिक आंतरे कनिलिक्षण किया जिला अधिकारी ने डियम कंपाउंड और मगरी टोला में बने एवियम और वीवी पैट वेयर हाउस पहुँच कर आंतरे कनिलिक्षण कर रखी हुई एवियम और वीवी पैट की सुरक्षा देवस्था की भी जांच की अलागंज पुलिस ने चौरी के मामले में वांचित चल रहे एक अभ्युक्त और नावालिक आरोपी को भी गरिफ्तार किया है पुलिस ने करवाई करते हुए अल्ला गंज के मुहलाज शिवकुरी के रहने वाले अमन को ग्रिटार के इसके अलावा एक नावालिक को भी पुलिस ने हिरासत में लिया है पुलिस ने दोनों के पास से चोरी की दो साइकल और दो सीलिंग फैन बरामत किये हैं पुलिस ने अभ्युक्त को नियायाले के समक्ष पेस करते हुए जेल भेई दिया जबकि नावालिक को बाल सुधार ग्रह भेजा गया है तेलहर नगर में दुकान का छज्जा गिरने से एक घट ना हो गई इस जवरान चज्जे के मलवे के नीचे दबकर एक महिला की मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई बताया जा रहा है कि महिला रिस्तेदारी में नामकर्ण का रेकरम सामिल होने जा रही थी जवरान ये घट ना घट गई फिलहाल सूचना के बाद पहुंची पुलिस ने साब को कपजे में लेकर पोश्ट मार्टम के लिए भे दिया है घटना तिलहर नगर के स्टेशन रोड की है कलान पुलिस ने पांच किलो से ज़्यादा डोड़ा पोस्ट के छिलके के साथ एक तसकर को गरिफतार किया है किस करते हुए जेल भेतिया है